मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुंबई के बान्द्रा टर्मिनस से एक घटना सामने आई है। दरअसल यहां एक दिल दहला देने वाला वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हुआ है। वायरल हो रहे इस वीडियो में कुछ लोग जय श्री राम के नारे लगाते हुए एक शख्स की बेरहमी से पिटाई कर रहे हैं। ऐसे में अब घटना सामने आने के बाद इस वीडियो में ये भी दावा किया जा रहा है कि जिस शख्स की पिटाई हो रही है वो मुस्लिम है और वो एक हिंदू नाबालिग लड़की के साथ घूम रहा था। खबरों के अनुसार बताया जा रहा है कि एक हिंदू नाबालिग लड़की को ये मुस्लिम लड़का घुमा रहा था, इस वजह से ही इसकी पिटाई की जा रही है। अब ये वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हुआ, तब जाकर मुंबई पुलिस इस वीडियो को संज्ञान में लिया और पता लगाना शुरू कर दिया है कि आखिर इस घटना को क्यों और कैसे अंजाम दिया गया। चूँकि ये जो पूरी घटना हुई है ये GRP के ज्यूरिडिक्शन में हुआ है, इस वजह से GRP को इस बात की भी जानकारी दे दी गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक, पुलिस सूत्रों के मुताबिक युवक की पिटाई जो की जा रही है वीडियो 21 जुलाई का है और जिस शख्स की पिटाई हो रही है वो वहीं आसपास का रहने वाला बताया जा रहा है। ऐसे में अब घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस इस वीडियो में दिखाई देने वाले सभी लोगों की तलाश कर रही है। घटना के बारे में पुलिस ने बताया है कि जिस नाबालिग लड़की की वजह से ये सारा कांड हुआ है वो अंबरनाथ की रहने वाली है। दरअसल लड़की कुछ दिनों से गायब थी और जब वो कहीं नहीं मिली तो परिवार के लोगों ने अंबरनाथ पुलिस स्टेशन में अपहरण का मामला 363 आईपीसी की धारा के तहत मामला दर्ज कराया था। इसके बाद यह मारपीट की ये घटना जो है अब सामने आई है। बहरहाल पुलिस इस पूरे मामले को संज्ञान में लेकर इसकी जांच पड़ताल कर रही है।